हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे से सफ़र करने के लिए हम हर बार किसी न किसी railway station पर जाते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि क्या भारत में कभी कोई railway station स्थायी रूप से बंद हुआ है कि नहीं? तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। और हमेशा की तरह हम आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। पहला, Cochin harbour terminus. Cochin harbour terminus मतलब केरल को विद्युतीकरण के दौरान भारतीय नौसेना की आपत्तियों के कारण स्थायी रूप से बंद कर दिया गया था, क्योंकि ट्रेन की पटरियां नौसेना की हवाई पट्टी के बेहद करीब थीं। हाल ही में उन्होंने कोचिन हार्बर टर्मिनस और एर्नाकुलम के बीच एक डेमू चलाकर स्टेशन को पुनर्जीवित करने की कोशिश की, लेकिन परिचालन बाधाओं के कारण इसे फिर से बंद कर दिया गया। दूसरा, Howbaug Jabalpur railway station. Jabalpur में हाउबाग railway station को आमान परिवर्तन के बाद स्थायी रूप से बंद कर दिया गया था, क्योंकि स्टेशन का मार्ग शहर के बीचों बीच से गुजरता है, जो ब्रॉड गेज ट्रेनों की आवाजाही के लिए सुरक्षित नहीं है। तीसरा, पुराना मुंगेर स्टेशन। बिहार में जो मीटर गेज युग में एक टर्मिनल था, गेज परिवर्तन के बाद स्थायी रूप से बंद कर दिया गया था। एक नया ब्रॉड गेज स्टेशन बनाया गया और गंगा नदी पर पुल का निर्माण किया गया, जिससे मुंगेर का एक टर्मिनल के रूप में अस्तित्व समाप्त हो गया। यूपी में गौरी फांटा जैसे कुछ और स्टेशन है, जैसे आर्थर बंदर, Vizag port, Bhatgaon, Raipur city, Paraspani, Bastakulla आदि को बंद कर दिया गया था। लेकिन इन सभी को बंद करने के कारण अलग-अलग हैं। अगर आप इस वीडियो का सेकंड पार्ट देखना चाहते हैं तो इस वीडियो पे 100 लाइक्स का एम रखते हैं और इसके पूरा होने के बाद ही इसका सेकंड पार्ट आएगा। हम आशा करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय रेलवे ने कभी किसी railway station को किसी कारण से स्थायी रूप से बंद किया है या नहीं। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।